नमस्कार मैं डॉक्तर विकास स्वानकार देपार्ट्मेंट अव्योलाजी गवर्मेंट वीट पीजी आटो नमस्कार दूर्दुर्ण आज तुडे वी आदिसक्रसिंग अबाउट अफ्यलाइट इंग्नियस रॉक यहां हम ओफफिल known को फिट्रण को कुछंट से क्यों मार अपनीशन कि बार्ट करेंगे से फ गारन आप सवर्म पार्न एपर अंड GM शाउच है新 li.2,7,1,2,2,3 और भाले वीपी शक्पावीअ कि मेजए की तुए और रचोंत यौिजा फीजाव wurde Tres Kona scrut फ्फ़्िच प्रीजिजड प्लव टेक्ट्टनिक में तूरस कैन्न यज्ट्टिक्ट रचु यद फे लिडिट ऑन स्थ Angeb बेसिक यह और अल्टर मैफिक टू बेसिक और मैफिक रॉक स्टाइब बेलीवड टू रिप्रेजेंट एक सेक्शन तू दू लिपस्पेर आफ बेसिक आर्क इंपेस्मेंट अन्टू कॉंटिनेंटल और ओल्डर ओशीनिक क्रेश्ट वाई अब्दक्शन यहां जो जो लिसफियर में अल्टर बेसिक या बेसिक आपक इंप्लेस्मेंट हो जाता है इंप्लेस्मेंट मतलब जो एक जैसे इंग्नियस रॉप स्वेजन होते हैं वैसे यहां जो में यह पूरा इसका जो एक पार्ट है वह यहां पर इंप्लेजड हो जाता है सॉलिड फॉर्म पे अंटु दो कॉंटिनेंटल और ओल्डर ऊशनिक ट्रेस्ट भाइ अब्डक्शन प्रोसेस की कराण यहां आप्डक्शन मतलब जो सब्डक्शन जोन होता है उसी का एक होता है और यहां पर एक रॉक्स की पूर एक जो मेजर रॉक होते हैं वो अल्ट्र मैफिक या बेसिक से लोगों को यह सब देखने मिलता है अगर हम कलर की बात करते हैं तो बेसिक की बात करेंगे और उसके कंपोजिशन से जब आपन बात करते हैं उसके अलिमेंटल तो वह हुए है मैफिक यहां एक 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 ऑफियलाइट्स का यहां फोटोग्राफ दिखाया जा रहा है इसमें जो सीरीज हम लोगों को मिलती है इसमें अगर हम यहां अगर देखें तो यह टॉप पॉर्शन जो है यह पूरा अप अब विल्व स्ट्रक्च्चर वगए इसमें देख सकते हैं उसके नीचे यह सीटेड डाइक साइगा उन्टीनियूस को देखने मिलती है उसके नीचे हम लोगों को फैल्सिक रॉक सिया उसके अगर जो गब्रो और बैब यह सब देखने मिलेंगा और सबसे बैस में अगर ह है क्यों साथा फूरे मैफ्क और आइफरिक ग्रॉप कुंट एक Biraz होते हैं यह हंको यहां देखने मिलता है हम भंधे हम देखेंगे प्राउधि अ सब्कत करें हैं सब्सक्राइब ना पिलाउज कि आफिलाइट के नाम से जानते हैं मेनी जी लाजिस्ट विलीव दैट ऑफिलाइट फांड एट ओशने क्रिड्स और ज्यादर तर जो जी लाजिस्ट हैं वह यह मानके चलते हैं कि यह जो होते हैं वहाँ पर यह जो किसी टेक्टानिक फोर्स की कारण होते हैं जहाँ कनवर्जेंट बॉंडरी होती है ऐसे को पर एंड देन विकम एक्सपॉज्ट इन हाईली डिफांड और ओर ओर जैनिक मांटेंग बेश्री और यह किसी और जैनिक मांटेंगे बीच में वहां थी कंडिशन में अपने शे और वेस्का डीफार्मेशन हो जाता है इस कंडिशन में हमको यह तर मिलता है कि अबर रर्फिलाइट्स फाउंड सबसेज़ प्लेट पीशे बिलेट इमटिरल अप्लेट यहां पर साफ साफ बताया जा रहा है कि जो शेनिक लोगों को यह पीशेज जो होते हैं वह हम लोगों को यहां ऑफिलाइट के इसमें मिलते हैं अधैट हाव बिन आथ्रस्टेड अबडुक्टेड और यही जो है जो सब्दक्शन जोन में जैसे सब्डक्ट होता है वैसे यह उसके आपोजिट पार्ट में अब्डक्ट हो गए किसी प्लेट के ऊपर की तरफ जब यह मूफ करता है या थ्रस्टिंग इसमें शो करता है जो लेज दें 30 डिग्री का जो उसमें उसका जो फ्रस्ट फॉर्ड टाइब से ही होगा यह फार नहीं होता है इसमें दो कॉंटिनेंट्स आपस में एक के ऊपर एक इसमें जो देखने मिलते हैं और यह जो होते हैं उसका ही एक एक मॉडल को हम लोग को यहां सो करता है यह आफिलाइट्स आफिलाइट्स आर एन असेम्लेज आफ मैफिक और अल्ट्रमैफिक लावाज और यहां जो है अब एक और जो है इसमें जो बात करेंगे हैं और यह एक और जो है इसमें जो बात करेंगे आफिलाइट्स साइट अब यह आफिलाइट्स साइट्स क्या होते हैं जहां पर यह एक ग्रूप में मिलते हैं आफिलाइट्स साइट्स आफ रॉक्स अब यह इसका एक को सिक्वेंस के फार्म पर हम लोग को यह आफिलाइट्स मिलते हैं आफिलाइट्स क्या है और उसके कंपोजिशन को हम जानने के लिए क्या इसमें स्टडी कर सकते हैं यह इसको हम देखेंगे आफिलाइट्स से रिवियल में स्ट्रक्शर और फृशनिक और उसके ओपर हम यह तड़ी कर सकते हैं और यह एक अमेजिंग डेटेल्स जो हम नहीं प्राफ्फ हो सकता थे वह यह आफिलाइट के तुरू हमको मिल सकता है है also the processes of crystal formation and hydrothermal circulation as well as the origin of marine magnetic anomalies can be studied with comparative clarity में हम जो सके मैं मेरीन के मैगनेटिक के अनामीली है उनके बारे में इस्टड़ी कर सकते है उसके ओरिजीन के बारे इसमें study कर सकते हैं और यह किस जगह में जो जो ओशनिक क्रेश्ट में यह कैसे यह इसका फॉर्मेशन होता है उनके पूरे उसके study हमको यहां से किया जा सकते जिसके composition और structure भी यहां तक हम उसके जान सकते हैं प्रड़े लिए कि थैप और टैक्टोनिक सेटिंग्स होड्या फॉर्म में इन आफिलाइट्स यहां पर जो प्लेट टैक्टोनिक जो है वो इस तरीके के हमको होंगे जो हां पर यह अफिलाइट्स मिलते हैं वहम यहां देखेंगे कि आफिलाइट्स है विन डिस्क्राइब from three oceanic tectonic settings यह 3 tectonic oceanic settings पहलों को यह देखने मिलता है और यह है एक मूड मेर्च रिड्ज जो कि एकडम समुद्र के कॉंटिनेंट्स के जो एकडम सारी कॉंटिनेंट ने ओशने सब्सक्राइब को बाइब और इमेच्व आइलेंड आज जो है जहां पर जो आइलेंड साहे वह हम लोग को जहां मिलते हैं उस जगह में पी एक हम लोगों को यह कि ऑफिलाइट मिलते हैं जो टेक्टॉनिक सेटिंग अब मिप rozp श्रीक्त यहां उसका डाइगराम दिखाय गया है कि यह दो पार्ट है कि से करारण के कारण वहां के जो जो ऑखिर मिटबेंट थो Рट है though जो ऑसेनिक प्लेट से अजा और उनके करण यहांपर जो मद्शनिक वे शाओर यहां पर संटर में जो एरो से दिखाया जारा हूं आपके हम लोगों को यह और फिलाइट के एक स्ट्रक्शर स्टार्ट तो उसके करण екंड्र क्या होगा की यह जो कन्वेक्शन करन्ट अभी हां दूसरे जो यहां टाइब यह क्या चुक और इहां बहुत जादा होगा तभी इस टाइप से उसमें क्या होता है कि जो उसके सब्दक्शन आपसेट वाले जो सम्दक्शन जो प्लेट तो उसके प्लेट वाले में नीरेस्ट में जो कॉन्वेक्शन करण के कारण इसमें प्लेट है वह एक तो सब्डक्शन जो उनकी तरफ मूव करेगी और दूसरा उससे दूर की तरफ दूसरे आपोजिट साइड में इनके बीच में और एक जो आइलेंड आप जो है वह बनने का एक प्रोसीजर चलता है और उनके बीच में क्रमसा दूरियां बनते जाएंगे तो वहां एक एक बेसीन के जैसे स्ट्रक्शर बन जाता है हां दिखार होगा बैक आग बेसीन और इनहीं पर फिर जो जो बेसाल्टिक जो ऑफिलाइट्स अगरा है यह सब उसमें हम लोगों को एक सर्फेश पीस में देखने मिल सकते हैं इसरा है मिश्योर आइलेंड और अप जगह में जो अच्छे में चोड़ होते हैं लेकिन कुछ जगह में अगर हम देखें तो इम्यचूर रहते हैं यहां पर भी यह जो अपलिफ्ट होकर उपर की तरफ हम लोगों को देखने मिलते हैं कि इंपलेश्मेंट आफ ओफिलाइट यहां इंपलेश्मेंट का मतलब मैं पहले ही बता चुकों कि यह एक किसी रॉग पूरे फार्मेशन जो एक लेयर्ड है उसके पूरे पीज जो है जो टॉप बाटम तक का जो सीरीज था वो पूरे के पूरे अफलिफ्ट होके या उसके से कुछ अपार्श्म भी हो सकते हैं वो अपलिफ्ट होके हमारे सर्फेस में इंटूजन के फार्म पे मिलते हैं यह इंपलेश्मेंट के नाम से जानते हैं और वह भी कि अगर यह फेलाइट ओर इन प्लेजट इन आडइज ननल ओर जैनि अग। है 양जर में अपलाइट इस त्यज्टत तीन मेंजर मेकनिजम्स के और आर्ख है और ओ्रजेनिक के inspired जो पर परवतन जो होते हैं इसमें को फिर्स्ट है अब्दक्शन और थ्रस्टिंग ऑफ ओसेनिक लिथेस्पेर आन्टू पाइस्व कॉंटिनेंटल मार्जिन दिरिंग कॉंटिनेंटल कोलिजन फिर्स्ट कंडिशन है इसकेंड है इस्प्लेटिंग अन्द अपर पार्ट अफ दिसे क्रेस्ट टू एक्रिशनरी प्रिज्म इन और को सिस्टम आगे हम यह पूरे को डिटेल देखेंगे कुछ डियाग्राम के साथ जो है यह फर्स्ट जो हम लोग अभी देखेंगे जो इंप्लेस्मेंट आफ आफिलाइट्स में की अब्रक्षन और थ्रस्टिंग आफ ओशेन इक लिटेस्पेर आंटू पेसिव कॉंटिनेंटल मार्जिन डियूरिंग कॉंटिनेंटल कोलिजन तो क्या हो रहा है कि यह दो अब्ड़क्ट हो गया और दूसरा जो है वह अब्ड़क्ट हो गया है तो ऐसे जगह में यह हमारे कॉंटिनेंट्स के ऊपर में हम लोगों को यह आफिलाइट जो है यहां इस्ट्रक्चर हमको देखने मिलेगा दूसरा कंडिशन है इस प्लेटिंग ऑन अपर पांट आफ अब्ड़क्ट्चन अफ त्रस्ट सीट ऑंटू ऑफार्मर आर्ग क्या होता है यहां वहां दो कॉंटिनेंट्स थे यहां पर सिर्फ एक कॉंटिनेंट और ओसेन प्लेट्स हैं तो इन दोनों के बीच में अगर यह देखें अगर यह कुछ सब्ड़क्शन हो रह था और धी और यहां पर भी हमको इस कंडिशन में जो एक ओशेनी प्लेट और प्रेट के फुलिजन में भी हमको यहां जो आफिलाइट्स देखने मिलेगा और तीसरा कंडिशन यहां पर है एन अडिशनल आफ असलेब आफ ओशेनिक क्रस्ट टू एक्रेशनरी प्रिज्म इन आर्क सिस्टम अब यहां पर क्या हो रहा है कि ओशेनी प्लेट जो है वह सब्डक्शन हो रहा है लेकिन यह अपर पार्ट की तरफ नहीं जा रहे है जैस है आशक यह से चैज्ट से कुछ स्टॉक्शर देखने हैं और साथ ही अगर यह कॉंटिनेंटल क्रेश्ट के प्रिज्म अब रहे हैं तो यह ही सब्सट पार्ट में हम लोगों को यहां आफ इलाइट के दिखेंगे यह पूरा सीरीज नहों के यहां पर कľ て कुछ पार्ट से हम limited जो की बहूत ही इस मोटi स्में diffamili यहां जो अधिन जो सबसे मेसाभान पर मिलता है सब्सक्राइब interrupt a जो फेलाइट्स के लिए उपर एंपलेश मेंड के लिए क्या उसका रहिए अप्लेक्स में प्लेट में जो आपिलाइट का इंप्लेस्मेंट के लिए जो मेटमार्फिक कॉंप्लेक्स हैं उनका रोल होता है और इस मेटमार्फिक सुल्स एस दे आर आफन काल्ड हैव मेनी फीचर्स इन कामन और इस टेप से जो मेटमार्फिक सोल है वह उसमें बहुत सारी फीचर्स जो है यह कामन होते हैं पहला जनरली रेंज फ्राम टेंट फाइव फाइव हंडेड मीटर कि अधे एक्स्टेंड लेटरली फार टेंस तो हंड्रेड आफ किलोमीटर यह एक्स्टेंड होता है पूरा दस से लेके आप सो किलोमीटर के बीच में इसका जो एक्स्टेंशन दिखते हैं हम लोगों मोस्ट शो असारफ डिक्रीज इन मेटमार्फिक ग्रेड फाम टॉप जो इसमें और उसकी कमी दिखती है और यहां यहां देखने मिलता है दे आर कंपोज्ड आफ मिक्स्ट मैफिक वालकेनिक सर्पेंटिन एंड मेटर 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 सेडिमेंट और यहां हम लोग एक मिक्स्ट परेडेर खंप ट्रियंक ग्रॉट वालकेनिक मिलती हैं जो सेपेंटिन एंड मेटर ऊप्रेड हैं अण अधमार्ण मिलते हैं यहां पर जो कामान फांव पार है these data are consistent with an origin for souls of successive underplating and welding onto the base of an offloads as it moves from the upper mental to the surface subduction related offloads अब यहाँ अफिलाइड को दो अलग अलग कंडिशन में लेके चला गया तो सब्दक्शन रिलेटेड और दूसरा सब्दक्शन अन्रिलेटेड ऑफिलाइड अपन सबसे पहले देखेंगे सब्दक्शन रिलेटेड ऑफिलाइड यहाँ पर सब्दक्शन रिलेटेड इंक्लूड नोफिलाइड इंक्लूड शुप्रा सब्दक्शन जोन जो सब्दक्शन जोन के ठीक अपर पार्ट में अगर हम बात करें यह जो उसके आपर पार्ट की और मूव करता है तो यह जो हम लोग कॉपक्यों ने वालकेनिक आर्क्स यह दो चीजें इसमें जो है उस इसमें जो हम लोग को आपके लाइट्स को जो इसमें देखने मिलेगा वालकेनिक आर्क जो होते हैं जो कंटिन्यूर सीरीज होता है वालकेनिक कि एरक संके और इसमें दूसरा है वोज इवलुशन इस गवाइन बाइस लैब डी हाइड्रेशन होता है और एक अपने मैटेस्व मेंटल मतलब जो सब्डुक्टेड प्लेट होते हैं उसके अपर पार्ट में सब्ड़क्ट होते हुए उसके अपर पार्ट में सेडिमेंट्स जो सी फ्लोर के अपर साइड में जो रहते हैं वो भी नीचे की तरफ सब्डुक्ट होते हैं जो कि वाटर से सब्डुक्ट होने के कारण नीचे की तरफ जाते हुए इसको टेंपरेचर बढ़ने से यह उसका वहां से जो हाइड्रस जो होते हैं जो वेपर होते हैं वहां से मूफ करने लगते हैं और यह जो है जो सब्सक्राइब जो प्रेट के साइड वाले जो और अबशन होता है उसमें यह एक फ्लूट के फाम में मूफ करते हैं और साथ साथ इसमें इसी कारण से यहां मैटेस मेटरीजम भी यहां देखने मिलते हैं मतलब फ्लूट के कारण जो रियक्शन करके जो वहां के रॉक का दूसरे किसी कंपोजिशन में चेंज हो जाना इसे ही अपन मेटेसम मेटेसो मेटेसम जो कहते हैं वो यहां देखने मिलता है और तीसरा जो है मेल्टिंग आफ दा सब्दक्शन सेडिमेंट्स रिपीटेड आए उसके साथ में यह में जो जशंत और सब्सक्राइब करके आफ देखेंगा हम आपकी यह सब्सक्रांगे हम देखए यह जो की और जो होते हैं जो बात करते हैं स्टार्टिंग में इमेज जो देखे थे डाइग्राम और प्लूम टाइप ऑफिलाइट और कहीं पर यह फ्लूम के फॉर्म पर जो आफिलाइट से हैं वह हम लोगों को देखने लेंगे और दूसरा है डैट जनरली है मॉर्व कंपोजिशन इसका जो कंपोजिशन होता है जो सब्दक्शन अन्रिलेटेड आफिलाइट के यह बसाल्टिक कंपोजिशन के होते हैं वह भी में जो पाया जाने वाले बसाल्ट के जैसे और थर्ड है सी इट से डेवलब्ड दूरिंग दूरिंग दूजर आप दो पेडिंग जहां पर होते हैं तो ऐसे जगे में हमको यह इसका डेवलब्मेंट जो है वह देखने मिलता है कि इसका इवाल्ड होना कि इसके बाद है ऑफिलाइट्स वरसेज ओशेनिक अब यह दोनों हम एक कंप्रेटिव एक चड़ी हो रहा है यहां ऑफिलाइट्स और तो इसमें क्या होता है कि जो देंसिटी आफ़ ऑफिलाइटेटी ब्लड तो करेंगे ऑफिलाइट्स ऑफिलाइट्स और नट है एनी और तरस्ट थिखने से नहीं मिलता वह कम या ज्यादा इस टैफ से कुछ भी हो सकते हैं इसका वेरीशन हमको देखने मिलता है तो दे में हैव इवन मोर आप लेस्ट थिकनेस वाइल ओशेनिक और फाइब टो सेवन किलोमेटर थिकनेस तो यहां जो उससे कम या ज्यादा कि इसमें हम लोग को शेनिक क्रेश्ट जो है फाइव टू सेवन किलोमेटर ठीक लिए उसका हम लोगों को मालूम होता है तीसरे हैं ऑफिलाइट लावा और डॉमिनेटेड वाई आरक थुलाइट इसमें जो ऑफिलाइट के जो लावर है यह जो वहां मिलता है और यहीं जो है जो है जो मिलता है उससे थोड़ा ही डिफ्रेंट होता है जो कि इस टैप से उसमें देखने नहीं मिलते हैं यहां कुछ एक्जाम्पल्स है जो जो आउंटि ऑफिलाइट दो इसने औमान अमान में जो एक। से मैल ऑफिलाइट से वह एक स्टेंडर्ड पिलाइट का जो आइडियल कंडिशन में लेकर चला जाता है जो कि पूरा एक ठीकनेश इसमें प्रॉपर जो भी जो बात कि उस यह स्टैप से से करता है एक अचली योशियनों उच्ट करता है । ओशने अचली यह था चुनिक्त फिर अब्ड़क्टिड अउपर की तरफ आ के उसमें लोगों को प्रता है वन अब बेस्ट आफ प्डॉजड ओफिलाइट सिक्वेंस इन देवर्ड और ये एक वर्ल्ड का एक सबसे बेस्ट आफिलाइट सिक्वेंस यहां हम लोगों को देखने मिलता है यूँकि हम एक पूरा स्टेंडर सीरीज में इसको लेके चलते हैं 600 किलोमेटर लॉंग और 100-150 किलोमेटर वाइड यह पूरा एक सिक्रेंस हमको यहां देखने मिलता है यह सीमेल ऑफिलाइट्स जो है उसका एक यहां पर हम एक डाइग्राम देख सकते हैं जो ऑफिलाइट से अपलिफ्ट हो चुका है इसमें आपड़क्ट होके ओफिलाइट्स इन इंडिया यह कुछ एकस्थापल जो इंडिया के है जो सिंदिया मारेट अगशा लिवन स्प्रमा करते नागाशी प्रमा यह वह फिलाइट और disney और इंडिया प्लेट बाउंडरी बिलो दा बर्मा इंडिया जो है सब्डक्ट हो रहा है और वह भी इस्ट वर्ड जो डायरेक्शन के तरफ इस्ट की डायरेक्शन के तरफ और यह इसका जो एज है अर्ली क्रिटेशियस उसके आसपास का है ऑफिलाइट इंडिया जो अपन बात कर रहे थे यह वर्मा के पास का यह उसी एलिये का है हर्जबर गाइड यहां पर जो अपन बात किये थे वह यहां पर विखार है और कुछ डाइक्श बंगर दे और वह इसमें लोगों को देखन का है ऑफिलाइट और एंचेंट ओशेनिक क्रेस्ट इसलेप्स एट हैव बिन प्रिजर्वड अब्ड़क्टेट अंदर कॉंटिनेटल क्रेस्ट अर्थ सर्फेस ओशनी क्रेस्ट के कुछ इसलेप्स हैं जो की ऊपर की तरफ आपड़क्ट होके हम लोगों को प्रिजर्व ह होके यह सर्फेस पर देखने मिल रहे हैं दे आर लोकेटीड इन प्लीजनल फ्लेट ओर यहमेंसा हम को यह जो माझी. अब और वो यह मिलेगा और देयर इस सिमिलारिटी विद द ओशनी क्रस्ट और यह ओशनी क्रस्ट के सिमिलर इसमें जो होते हैं ऑफिलाइट्स दियार कंपोजिशन इस बॉटम तुटॉप रिस्पेक्टिवली अल्ट्रमाफिक रॉक्स गैब्रो सीटेड डाइक्स लावा सेडिमेंट और यह लेयर्ड गैब्रो को भी यहां बीच में जो अल्ट्रमाफिक रॉक्स के ठीक बाद में अपर साइड में हमको यह देखने मिलेगे पूरे सिक्वेंस जो है कुछ रिफ्रेंसेज है कि थैंक्यू क्वेश्य कर दो झाल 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 झाल